हेलो दोस्तों, मैं जीत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Jeet For You से। तो आज कल से अपन ने अपने नीट के क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर दी थी 2024 के लिए। कल मैंने केवल हिंदी में क्वेश्चन बताए थे, आज से इंग्लिश और हिंदी दोनों में अपन क्वेश्चंस को देखेंगे। जो भी आपको बेटर लगे आप उसमें देख सकते हैं, ठीक है ना। तो आज से अपन दोनों में देखेंगे और इसकी पीडीएफ फाइल भी मैंने आपको बता दी थी कि कहाँ पर मिलेगी, तो वो लास्ट में फिर से आज बता दूंगा, ठीक है ना। तो यहाँ से अपना पहला क्वेश्चन स्टार्ट होता है, जो कि क्वेश्चन है, मछलियों के परिसंचरण तंत्र के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन गलत है। तो इनको गलत कथन बताना है, जैसे which of the following statement incorrect regarding circular system of fishes. तो अपन इंग्लिश में भी देख सकते हैं, मैं हिंदी में पढ़ूंगा, मेरी हिंदी थोड़ी ठीक ठाक है, ठीक है ना, तो इंग्लिश थोड़ी वीक है। ओके, मछलियों में दो कक्षीय हृदय होता है जिसमें एक अलिंद व एक निलय होता है। बिल्कुल सही बात है, ये तो सही हो गया। गलत बताना है अपन को, ठीक है ना, क्या बताना है, गलत। जो भी अपन को बताना है उसको अपन अंडरलाइन कर लेते हैं, ठीक है ना। केवल बी ऑक्सीजन रुधिर इनकी हृदय में पंप होता है, ये भी सही है। ऑक्सीजन और बी ऑक्सीजन रुधिर का मिलान निलय में होता है, ये गलत हो गया, ठीक है ना। रुधिर का ऑक्सीकरण क्लोमो में होता है, ये सही है। तो आंसर कौन सा हो जाएगा अपना, तीसरे नंबर का सही आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा मानव के परिसंचरण तंत्र का भाग नहीं है? Which of the following is not a part of circular circulatory system of human, ठीक है ना, कौन सा नहीं है इसमें, हृदय, वाहिकाएं एंड साइनसेस एंड रुधिर। तो इसमें से तीसरे नंबर वाला साइनसेस नहीं है, ठीक है ना, कौन सा नहीं है, साइनसेस। ओके, आगे चलिए। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट आता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है ना। निम्न में से कौन सा कपाटों तथा इनके संबंधित स्थान के संदर्भ में सही मिलान है? तो अपन को सही मिलान इसमें से बताना है। त्रिवलनी कपाट महाधमनी एक गलत हो गया, ये स्थान पूछ रहा है, ठीक है ना। मिट्रल कपाट बाएं अलिंद तथा दाएं निलय के बीच, तो ये वाला अपना सही हो जाएगा, ठीक है ना। सेकंड नंबर वाला क्या हो जाएगा इसमें, सही ऑप्शन हो जाएगा। ओके, आगे चलें। तो इसमें दोनों मीडियम के लिए अपन ने क्वेश्चन प्रोवाइड करा दिए हैं। अगर मैं हिंदी में बताऊं तो आप पीडीएफ फाइल डाउनलोड करके अपने इंग्लिश में भी पढ़ सकते हैं। ओके, निम्न में से कौन सी संरचनाएं निलय संकुचन के दौरान अलिंद निलय कपाटों को अलिंद में वापस आने से रोकती हैं? कौन सी संरचना है? कॉर्डी टेंडिनी, ठीक है ना। निम्न रुधिर वाहिकाओं में से इनके द्वारा ले जाने जाने वाले रुधिर बी ऑक्सीजनित व ऑक्सीजनित के संदर्भ में विषम का पता लगाएं। तो अपन को विषम का पता लगाना है, इसमें कौन कौन सा विषम है? फुफ्फुसीय धमनी, फुफ्फुसीय सिरा, कोरोनरी सिरा, महाधमनी। तो इसमें कौन सा आंसर हो जाएगा? महा फुफ्फुसीय सिरा, ठीक है ना। ओके, बी नंबर वाला अपना सही ऑप्शन हो जाएगा।
आगे चलिए, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो अपन चलिए इस पर विचार कर लीजिए। जन्म से पहले अंडाकार रंध्र से रुधिर दाएं अलिंद से बाएं अलिंद में जाती है, इसलिए फुफ्फुसीय परिसंचरण को बाईपास करता है, गलत हो गया। हृदय भित्तीय पेरिकार्डियम से सुरक्षित रहता है, तो आप सभी मालूम है। हृदय में उपस्थित पेशी तंतु मेसोडर्मल उत्पन्न उत्पत्ति होने के कारण चिकनी पेशी से भिन्न होते हैं, ये भी थोड़ा सही है। A V N S A N A B node या एस ए नोड जैसी नोडल ऊतक विशिष्टीकृत न्यूरल ऊतक होते हैं जो हृदय में वितरित होते हैं। ये होते हैं लेकिन उत्तेजना के लिए होते हैं, तो इसमें दो ऑप्शन सही हो जाएंगे। तो इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? दो। उपरोक्त में से कितने कथन सही हैं? दो कथन सही हैं, ठीक है ना। आगे चलिए, मानव सामान्य हृदय में निम्न में से कौन सी संरचना हृदय चक्र को प्रारंभ करने के लिए क्रिया विभव उत्पन्न करती है? ऐसे पर्णसंधि, अभी मैंने ऊपर बताया था, ऐसे नोड और क्रिया विभव उत्पन्न करती है, ठीक है ना। ऐसे नोड इसका सही आंसर हो जाएगा। हृदय चक्र की कौन सी घटना के दौरान एबी कपाट बंद रहते हैं? During which of the following events of cardiac cycle AV valve remain close, ठीक है ना। क्या बताना है? क्लोज। कौन सी घटना के दौरान? निलय प्रांकुचन यानी वेंट्रिकुलर सिस्टोल। ओके, ये वाला आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए अब इसमें अपन को क्या करना है, सही जोड़ी मिलानी है। तो पहले आप ट्राई कीजिए, इसके बाद आप आंसर लगाइएगा, तो ठीक है ना। तो इसका मैं आंसर बता देता हूं आपको। इसका आंसर है फर्स्ट नंबर का। जैसे अलिंद प्रांकुचन का टाइम कितना होता है, जीरो पॉइंट वन सेकेंड, इसका ए हो जाएगा। इसके बाद क्या है, संधि अनुशीतलन का टाइम कितना होता है, जीरो पॉइंट फोर सेकेंड। इसके बाद निलय प्रांकुचन का टाइम कितना होता है, जीरो पॉइंट थ्री, और अलिंद अनुशिथिलन का होता है जीरो पॉइंट सेवन, ठीक है ना। आगे चलिए, सही कथन का चयन करना है अपन को। सही कथन, निलय की ओर रुधिर प्रवाह अलिंद प्रांकुचन के दौरान सत्तर परसेंट तक बढ़ जाता है, गलत कथन है। निलय दाब में से किस कमी के कारण अर्धचंद्रा कपाट खुलते हैं, ये भी गलत है, ठीक है ना। आगे, हृदय चक्र के दौरान निलयों द्वारा पंप होने वाले रुधिर की मात्रा निर्गत कहलाती है, गलत है। हमारे शरीर में स्ट्रोक आयतन तथा हृदय निर्गत को बदलने की क्षमता होती है, ये वाला अपना सही है। ओके, आगे चले, निलय प्रांकुचन के दौरान निलय दाब में वृद्धि से अलिंद निलय कपाट बंद होते हैं, तो उत्पन्न करते हैं, क्या करते हैं, लब ध्वनि उत्पन्न करते हैं। कौन सी ध्वनि उत्पन्न करते हैं, लब। जैसे अपन लब लब चिल्लाते रहते हैं, वो एक तरह की ध्वनि होती है, ठीक है ना। क्या होती है, एक तरह की ध्वनि होती है। आगे चलिए, निम्न में से कौन सा हृदय के चलन तंत्र के द्वारा क्रिया विभव के प्रवाह का सही प्रदर्शन करता है? सही प्रदर्शन कौन सा करता है? सबसे पहले ऐसी नोड हो जाएगा, फिर एबी नोड, हिज के बंडल एंड पुरकिंजे तंतु यानी पुरकिंजे फाइबर। ओके, आगे, नीचे दी गई ईसीजी में कौन सा खंड निलय प्रांकुचन का अंत दर्शाता है? निलय प्रांकुचन का अंत कौन सा खंड दर्शाता है? टी तरंग का अंत। कौन सा खंड दर्शाता है? टी तरंग का अंत। ओके, ईसीजी हृदय चक्र के दौरान हृदय की विद्युत क्रियाशीलता दर्शाती है, बिल्कुल सही कथन है। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम मशीन के प्रयोग से उत्पन्न होता है, सॉरी ये उल्टा है। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ मशीन के, ये मशीन होती है, ये पेपर पे जो उत्पन्न होता है उसे इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम कहते हैं, ठीक है ना। तो ये उल्टा हो गया, तो ये गलत हो गया, ए सही हो और बी गलत है। ओके, अगर ये इस तरह होता तो सही हो जाता जैसे मैं बोला था। ईसीजी में निम्न में से कौन से परिवर्तन दर्शाते हैं कि व्यक्ति को हार्ट अटैक है? कौन से? उन्नत एसटी खंड। कौन सा? उन्नत एसटी खंड। निम्न में से कौन सा फुफ्फुसीय परिसंचरण का घटक नहीं है? फुफ्फुसीय शिरा, फुफ्फुसीय धमनी, हृदय, तो ये तो हृदय तो हमेशा होता है, लेकिन महाधमनी नहीं है। तो कौन सा आंसर हो जाएगा? तीसरे नंबर का सही आंसर हो जाएगा। यकृत निवाहिका शिरा रुधिर को दैहिक परिसंचरण में पहुंचने से पहले क्या करता है? आंत से यकृत में ले जाती है। कहाँ ले जाती है? आंत से यकृत में ले जाती है, ठीक है ना। ओके, अब क्या है? निम्न में से कौन सी संरचना अंततः बी ऑक्सीजनित रुधिर का दाएं अलिंद से चक्रित शिरा द्वारा हृदय पेशी न्यास को निष्कासित करती हैं? क्या करती है? निष्कासित करती हैं, चक्रीय शिरानाल। ओके, कोरोनरी साइनस, जिसको अपन इंग्लिश में क्या बोलते हैं? Coronary sinus. अगला क्वेश्चन है, आघात आयतन एवं हृदय निर्गत का स्वशाखित तंत्रिका तंत्र के प्रभाव के संदर्भ में सही मिलान का चयन कीजिए। यहाँ स्वशाखित तंत्रिका तंत्र है, आघात आयतन और हृदय निर्गत आयतन यहाँ पर दिया गया है। तो अनुकंपी तंत्रिका तंत्र में बढ़ता है और ये भी बढ़ता है, तो चार नंबर वाला अपना क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। ओके, निम्न में से कौन से हार्मोन की एक मिनट में ईसीजी में क्यूआरएस संकुलों की संख्या बढ़ेगी? तो इसमें दो हार्मोन होते हैं, एड्रेनालिन और नॉन एड्रेनालिन। तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा? चार नंबर वाला आपका सही आंसर हो जाएगा। ओके, आगे चले तो आप बात कर लेते हैं इसकी पीडीएफ फाइल की। पीडीएफ फाइल आपको मिलेगी मेरे टेलीग्राम चैनल पर। टेलीग्राम चैनल का नाम है Jeet For You, ठीक है ना। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। लिंक अगर ओपन नहीं होती है तो आप डायरेक्ट सर्च कर लेना Jeet For You, वहां पर इसकी पीडीएफ फाइल मिल जाएगी। अगर आपको नहीं मिल रही है तो आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है ना, कि हमें पीडीएफ फाइल नहीं मिली। अगला क्वेश्चन है, निम्न गलत कथन का चयन कीजिए। तो गलत कथन अपन को इसमें से छांटना है। स्तनियों में वृक्क निवाहिका तंत्र अनुपस्थित होता है, सही है। मेडुला ऑब्लांगेटा हृदय कार्य को स्वशाखित तंत्रिका तंत्र द्वारा मंद करता है, सही है। एक सिरा आंत को ले जाती है, ये वाला गलत है। ओके, मानव में हृदय तो दर विशिष्टीकृत नोडल ऊतक द्वारा प्रारंभ होती है, अंततः हृदय मायोजेनिक कहलाता है, भी सही है। तो गलत कथन कौन सा होगा? तीसरे नंबर वाला गलत कथन हो गया। आज का लास्ट क्वेश्चन है, अनुकंपी तंत्रिका तंत्र छोर नोर एड्रेनालिन मुक्त करते हैं, जिससे जिससे क्या होता है? हृदय धड़कन की दर में वृद्धि होती है। छोर पर एड्रेनालिन नॉन एड्रेनालिन मुक्त करते हैं, उससे क्या होता है? हृदय धड़कन दर में वृद्धि होती है, ठीक है ना। तो अब क्या करना है, आपको वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि आपके दोस्तों की भी मदद हो सके। और आप मुझसे बात करने के लिए मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं। Instagram की आईडी है जितेंद्र जीरो छः जीरो छः, ठीक है ना। तो ऐसी वीडियो मैं आपके लिए लाता रहूँगा। मिलते हैं ऐसी ही अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।